फागुन महीने की एकादशी जो कि अपने आप में अद्भुत है, उसका व्रत आप सभी को कब करना है, जिसे विजया एकादशी के स्वरूप में जाना जाता है। स्थिति भ्रम की बनी हुई है कि जो गृहस्थ जन है वह छः तारीख को व्रत करेंगे या सात मार्च को व्रत करेंगे। इस वीडियो में पूरी जानकारी लेंगे, आपको व्रत क्यों करना चाहिए यह भी जानेंगे और साथ ही पारण का शुभ समय, हरिवासर का श्रेष्ठ समय वीडियो में जानेंगे और साथ ही हमारे गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए सर्वश्रेष्ठ उपाय विधान वीडियो में जानेंगे, जो आप व्रत के साथ साथ करते हैं या जो भक्तजन व्रत नहीं भी कर पाते हैं ना, वह कर लेते हैं तो निश्चित ही उनका भाग्य चमकता है और उनका दुर्भाग्य दूर होता है। आप जानते होंगे गंगाजल के बूंद के समान पवित्र मानी जाती है दिव्य एकादशी, वह भी फागुन महीने में पड़ने वाली अपने आप में अद्भुत है, क्योंकि महादेव के पावन पवित्र दिन है और श्री हरि विष्णु की परम तिथि हरिहर मिलन के स्वरूप में यह हो जाती है। तो आप सभी को क्या करना है, किस स्वरूप में करना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप जानते होंगे दसवीं तिथि से ही एकादशी व्रत के नियम शुरू हो जाते हैं, उसी के अनुसार अपनी दिनचर्या रखिएगा। व्रत कब धारण करना है यह जरूर से जान लीजिए। जैसे कि पंचांग में पूर्ण रूप से लिखित है, फाल्गुन कृष्ण पक्ष की जो यह एकादशी है, इस एकादशी को विजया एकादशी के स्वरूप में जाना जाता है और इस एकादशी का व्रत 6 मार्च को किया जाएगा। एकादशी तिथि शुरू होगी 6 मार्च सुबह छः बजकर तीस मिनट से 7 मार्च की सुबह चार बजकर तेरह मिनट के आसपास, ठीक है। स्क्रीन पर सभी चीज़ें लिखी हुई है, तो गृहस्थ जन 6 मार्च को ही व्रत धारण करेंगे। साथ ही यह जो एकादशी है इसका पारण बहुत महत्वपूर्ण समय रखता है, तो आप सभी 6 तारीख को व्रत धारण करेंगे और 7 मार्च के दिन सुबह जो है बुधवार को व्रत करेंगे, गुरुवार को अपना व्रत खोलेंगे। दो मुहूर्त निकल कर आ रहे हैं जिसमें आप सभी अपने व्रत को खोलिएगा। एक तो सुबह के समय छः बजकर पचास मिनट से दस बजकर पैंतालीस मिनट पर आप सभी व्रत खोल सकते हैं। दूसरा एक बजकर पैंतालीस मिनट से तीन बजे के आसपास आप सभी अपने व्रत को खोल सकते हैं, ठीक है। यह जानकारी थी व्रत कब रखना है और कब आपको जो है व्रत खोलना है। साथ ही अब जान लेते हैं सर्वश्रेष्ठ उपाय और नियम। आप सभी को क्या करना है। सबसे सुंदर सबसे श्रेष्ठ उपाय गुरु जी कहते हैं, जब भी एकादशी का व्रत हो और जब भी जो है जब अमावस्या की तिथि पड़े तो मन कर्म वाणी को शुद्ध करने के लिए और जीवन में सब मनोरथों की प्राप्ति के लिए और जीवन में पितरों की कृपा होने के लिए, जैसा व्यक्ति खा कहते हैं ना, जैसा खाए अन्न और वैसा हो जाए मन, जैसा शरीर रहता है वैसे ही मन में विचार आते हैं। तो भोजन में भी संतुलित व्यवहार रखें, भोजन भी सात्विक ग्रहण करें और जो नहाने का पानी होगा मैं उसमें आपको तुलसी की लकड़ी जो है घुमा लेनी है, अर्थात तुलसी की लकड़ी मिश्रित जल से आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय या Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का स्मरण करते हुए स्नान करना है। तुलसी की लकड़ी का प्रयोग इस दिन पावन है, दिव्य है और श्रेष्ठ है। ऐसी स्थिति में आप सभी को एकादशी व्रत के दिन तुलसी की लकड़ी को बाथरूम में नहीं छोड़ना है। तीन चार बार जो है घुमाकर अपने पानी में से निकाल कर तुलसी की लकड़ी को दोबारा में काम में ले लीजिएगा और जो है इस पानी से आपको स्नान करना है। सर्वप्रथम आपने यह कार्य करना है। दूसरा, आप कभी आपको जो है स्वधा माता का स्मरण करते हुए शिव मंदिर चले जाना है, ठीक है। शिव मंदिर नहीं जा सकते, घर पर विराजमान जो मूर्ति प्रतिमा है वहाँ पर भी आप श्रेष्ठतम तरीके से उपाय कर सकते हैं। आप सभी को एक जल का लोटा भर लेना है साफ स्वच्छ तरीके से, ठीक है। ध्यान रखिएगा, एकादशी व्रत के दिन कभी भी तुलसी में जल नहीं चढ़ाया जाता, क्योंकि तुलसी माता भी निर्जला एकादशी व्रत रखती हैं। सिर्फ आप तुलसी में एक दीपक लगाएंगे श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी के नाम का, और माँ जो है तुलसी का स्मरण करते हुए यही कार्य करना होता है। तुलसी पत्र भी एक दिन पहले ही तोड़ लीजिएगा ताकि आप पूजा में काम में ले सकें, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्वधा माता के श्रेष्ठ उपाय की तरफ। आप सभी को क्या करना है, एक जल का लोटा भर लेना है सुंदर तरीके से, घर के मटके से भर लीजिएगा ताकि पितरों की भी असीम कृपा घर परिवार पर, आपके जीवन पर पड़े। उसके पश्चात आप सभी को एक गोल बाती का घी का दीपक ले जाकर महादेव के मंदिर चले जाना होगा। साथ में आपकी इच्छा है आप बेलपत्र ले जाना चाहते हैं तो बेलपत्र ले जाएं। साफ स्वच्छ सुंदर मन से आपकी इच्छा है आप महादेव को अपनी सामर्थ्य अनुसार जो भी चीज़ें आप समर्पित करना चाहते हैं। गुरु जी कहते हैं मात्र इसमें गोल बत्ती का घी का दीपक और एक जल का लोटा ही पर्याप्त है। आप सभी को पूजा करने के लिए पूर्व या उत्तर दिशा की ओर अपना मुख कर लेना होगा। उसके बाद आप सभी सबसे पहले स्वधा माता का स्मरण करते हुए, पितरों का ध्यान करते हुए गोल बाती का जो घी का दीपक आपने प्रज्वलित कर रखा है ना, उसे पूर्ण भाव से, समर्पण की भाव से प्रज्वलित करना है। और ऐसा आप मन में भाव करना है कि हे प्रभु, हे महादेव, मेरे पितरों को आप मोक्ष प्रदान करें और अपनी असीम कृपा मेरे परिवार में करें। ऐसी प्रार्थना करते हुए आपको जो है एकादशी व्रत के दिन जो कार्य करेंगे उससे आपको पितरों को भी तारण में जो है बहुत अधिक सुखद फलों की प्राप्ति होती है, ऐसा शास्त्र प्रमाण कहता है। तो आप सभी को क्या करना है, धीरे धीरे स्वधा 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 कहते हुए, उच्चारण करते हुए, मन ही मन, जोर से नहीं कि बहुत जोर जोर से स्मरण कर रहे हैं, मन ही मन स्वधा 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 ऐसा स्मरण करते हुए आपको शिवलिंग पर पूर्ण रूप से जलाभिषेक कर देना है। यह सरल सा कार्य है जो आप सभी को करना है। साथ ही आप चाहते हैं और अधिक करना है तो आप सभी शिव मंदिर में बैठकर या घर पर मटके के पास में, रसोई घर में जो मटका रखा हुआ है उस स्थान पर आप स्वधा जो है स्रोत का भी पाठ कर सकते हैं। यह बहुत अधिक श्रेष्ठ कार्य माना जाता है, पितृदोष से मुक्ति मिलती है और एकादशी का संपूर्ण फल इससे प्राप्त हो जाता है। तो आप सभी कर कर देखिएगा, इस उपाय से लाखों भक्त लाभ ले चुके हैं, आप भी कर सकते हैं। बहुत श्रेष्ठ उपाय है। इन उपायों में कोई पैसा लगना है न इनमें कोई समय लगना है, परंतु इनके लाभ जो हैं अपने आप में अनगिनत हैं, अपने आप में श्रेष्ठतम कहे गए हैं। करके देखिएगा, लाभ मिलेगा। यह बात हो गई एकादशी के सबसे सुंदर सरल से उपाय की।
एकादशी व्रत के दिन हमेशा दूसरा श्रेष्ठ उपाय आप सभी को दसवीं के दिन भी यह कार्य करना है, एकादशी के दिन भी करना है। आपको यह उपाय द्वादशी के दिन भी, तीनों दिनों में से किसी एक दिन कर सकते हैं, नहीं तो आपको तीनों दिन नियमबद्ध तरीके से करते हैं तो असीम कृपा आपके घर परिवार, आपके पीहर पक्ष, आपके ससुराल पक्ष सभी को प्राप्त होगी। आपको क्या करना है, सोमक पितृ का नाम लेना है। किसका नाम लेना है? सोमक पितृ का स्मरण करना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का आपको जाप करते हुए उपाय करना है। आप घर पर रोटी तो बनाते ही होंगे, इन विशेष तिथियों में तो घर पर रोटी बनती है तो गौ माता के लिए निकलती ही है। तो आपको इन दिनों जो है दो रोटी बनानी है। दो रोटी आप जो है मात्र एक रोटी भी बनाते हैं तो उस रोटी के दो टुकड़े कर लीजिएगा, नहीं तो दो रोटी बनाइएगा, भले ही छोटे स्वरूप में बनाएं परंतु प्रथम की दो रोटी बनाइएगा। गुरुजी कहते हैं खास तौर पर महिला जो कि पीहर पक्ष और ससुराल पक्ष के दोनों पितरों के लिए, जो दोनों पक्ष होते हैं उनके लिए बेहद विशेष भूमिका निभाती है। आपको दो रोटी बनानी है, उस रोटी में आपको थोड़ा सा घी लगाना है, ठीक है। घी लगाने के बाद खाली कोरी रोटी नहीं देनी है, इस बात का ध्यान रखना है। कुछ मीठा रखना है। गुरुजी कहते हैं चाहे तो गुड़ रखें, चाहे तो चीनी रखें, चाहे तो शक्कर रखें, कहने का अर्थ है किसी भी स्वरूप में आप मीठा रख सकते हैं, खीर इत्यादि भी बना सकते हैं, इच्छा आपकी है। मीठा रखें। उसके बाद सोमक पितृ का नाम लेकर, पितरों का स्मरण कर कर और एकादशी माता का ध्यान कर कर और साथ ही ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का ध्यान स्मरण करते हुए सुंदर सरल समर्पण की भाव से गौ माता को आपको यह रोटी खिला देनी है, ठीक है। सोमक पितृ का स्मरण कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखें और आवश्यक रूप से इस श्रेष्ठतम कार्य को करने का प्रयत्न करें। समय बदलते देर नहीं लगेगी। एकादशी व्रत ऐसा है जो कि भाग्य को बदलता है। एकादशी पर किया गया अन्नदान, जलदान, भूदान, वस्त्रदान, गोदान, दीपदान भाग्य को प्रबल करता है, श्रेष्ठतम फलों की प्राप्ति में सहायक होता है। तो करके देखिएगा, लाभ मिलेगा। एकादशी के दिन खूब सुंदर तरीके से पीपल पूजा करें, पीपल वृक्ष की पूजा करें, उस पर जल चढ़ाएं, दूध चढ़ाएं, दीपदान करें, शमी वृक्ष की पूजा करें, बेलपत्र वृक्ष को पूजित करें, भाग्य जो है बदलेगा। श्री हरि विष्णु के मंदिर में दीपदान करें, महादेव के मंदिर में दीपदान करें, लाख गुना फलों की प्राप्ति होगी। अभी के लिए इतना ही वीडियो में। मुझे आशा है, उम्मीद है वीडियो आपके लिए मददगार रहेगा। कुछ पूछना चाहते हैं तो आपका अपना चैनल है, पूछ लीजिएगा, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। कमेंट्स में प्रभु स्मरण करते हुए हर हर महादेव लिखना न भूले। राधे राधे।